वहीं एमपी के गृह मंत्री ने कहा कि पहले पीएम को रावण कहा गया और अब उनकी हत्या की बात की जा रही है। कांग्रेस गालियों की पूरी सीरीज चला रही है। क्या कहा, सुनिए।
महात्मा गांधी की कांग्रेस तो रही नहीं है, ये इटली की कांग्रेस होती जा रही है। फांसीवादी और मुसोलिनी वाला सोच है। अकेले इनकी बात नहीं, एक महीना हुआ है अभी आदरणीय मल्लिकार्जुन खड़गे जी ने रावण से तुलना कर दी थी। इसको आप देखो, उसके पहले मणिशंकर अय्यर जी ने कितना आपत्तिजनक शब्द बोला था। मनीष सोनिया जी कहती हैं मौत का सौदागर, सुबोधकांत हिटलर कहते हैं, नाना पटोले इनके नेता कहते हैं मैं मोदी को मार सकता हूं, मधुसूदन मिस्त्री औकात दिखाने की सीरीज है इसकी। और ये सोच विकृत हो गया, विकृत मानसिकता की पूरी कांग्रेस हो गई है। जब इनकी राहुल जी की यात्रा में टुकड़े टुकड़े गैंग के सरगना चलेंगे कन्हैया कुमार जी, स्वरा भास्कर जी, सुशांत सिंह जी, और क्या सोच होगी।
वहीं केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने कहा कि मोदी जब से सत्ता में है उनकी हत्या की साजिश रची जा रही है, लेकिन विरोधी इसमें कामयाब नहीं होंगे क्योंकि देश की जनता पीएम मोदी को प्यार करती है।
चूना लगाने वाली कंपनी के आईपीओ में निवेश करके पैसे के नुकसान से आप डर रहे हैं। बेस्ट आईपीओ निवेश करना चाहते हैं? ffreedom app को डाउनलोड करें, आईपीओ निवेश में एक्सपर्ट बने।
के लोग इस बात को डाइजेस्ट नहीं कर पा रहे हैं। आज कांग्रेस के पूर्व मंत्री हैं मध्य प्रदेश के राजा पटेरिया, उनका ये कहना था कि अगर संविधान को बचाना है तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की हत्या करनी होगी। हालांकि बाद में उन्होंने कहा कि राजनीतिक हत्या, लेकिन इस प्रकार के शब्दों का इस्तेमाल और संविधान को बचाना है।
देखिए, गुजरात में भी लोगों ने जितनी गालियां दी, उसके पहले भी लोगों ने मौत के सौदागर, हत्या क्या नहीं कहा। इस बार भी कोई रावण कहा, कोई कुछ कहा। ये कांग्रेस के पूर्व मंत्री अगर कह रहे हैं कि मोदी की हत्या होगी, कई लोग कह सपना देख रहे हैं। मोदी जीता है भारत के मान, स्वाभिमान और विकास के लिए। मोदी सोता है और जगता है भारत के लिए। ये देश का पहला प्रधानमंत्री है जो सोता और जागता है केवल भारत के स्वाभिमान के लिए, भारत के विकास के लिए। हत्या की साजिश करने वाले करते रहे। ये तो जब से सत्ता में गुजरात में आए हैं तब से हत्या की साजिश हो रही है। इन मेरे गांव की कहावत है कि गांव की कहावत ये है कि किसी के सरापने से किसी की मृत्यु नहीं होती। कसैया सरापने, एक कहावत है कि कसाई के श्राप देने से कहीं गाय की मृत्यु नहीं होती, गाय धर्म के रूप में देखा जाता है। उसी तरह मोदी को शरापने की, मोदी को हत्या करने की साजिश, मोदी के हत्या के लिए प्रयास करे तो भी कुछ नहीं होगा। कांग्रेस तो पाकिस्तान को जाकर के कई नेता जाकर के खुशामद कर चुके कि मोदी को हटाओ। मोदी को देश की जनता चाहती है और जिसे देश की जनता चाहती है उसे कोई न हत्या कर सकता न कोई हटा सकता, यही मैं कहूं।
चूना लगाने वाली कंपनी के आईपीओ में निवेश करके पैसे के नुकसान से आप डर रहे हैं। बेस्ट आईपीओ निवेश करना चाहते हैं? फ्रीडम ऐप को डाउनलोड करें, आईपीओ निवेश में एक्सपर्ट बने।
वहीं स्मृति ईरानी ने कहा कि गांधी परिवार के इशारे पर कांग्रेस नेता इस तरह की बयानबाजी करते हैं। स्मृति ईरानी ने पूछा कि गांधी परिवार मोदी पर प्रहार के लिए क्यों उतारू है।
कांग्रेस पार्टी कांग्रेस पार्टी के कुछ नेताओं ने सतत गांधी परिवार के आदेश अनुसार नरेंद्र भाई पर न सिर्फ अभद्र टिप्पणियां की हैं, बल्कि उनकी हत्या हो ऐसी इच्छा भी बार-बार जाहिर की है। प्रश्न ये उठता है कि गांधी खानदान क्यों उतारू है कि नरेंद्र भाई पर एक व्यक्ति नहीं बल्कि एक संवैधानिक पद पर विराजमान एक व्यक्ति पर इस प्रकार का प्रहार हो, ये मात्र शब्द नहीं है। जब कांग्रेस के पास सत्ता थी पंजाब में, तब उन्होंने प्रधानमंत्री की सिक्योरिटी के साथ क्या खिलवाड़ किया था, इसका देश साक्षी है। गांधी खानदान क्यों बार-बार अपने नेताओं को उकसाती है कि वो नरेंद्र भाई का इस प्रकार से न सिर्फ अपमान करे बल्कि उनकी मौत की इच्छा भी व्यक्त करे।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।